Hello and welcome to Curiously Forever. मेरा नाम है Prashant Mavani. दोस्तों, आपकी स्क्रीन के ऊपर जो तस्वीर है, इनका नाम है thich nhat hanh. ये एक बुद्धिस्ट मॉन्क थे। 95 इयर्स की एज में तीन दिन पहले उनका निधन हुआ। 22 जनवरी 2022 के दिन वियतनाम में इनका निधन हुआ। इनका जन्म भी वियतनाम में ही हुआ था। आगे बढ़े उससे पहले इनका जो नाम है उसको प्रोनाउंस कैसे करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो पहला वर्ड है इसको आप जैसे टिक प्रोनाउंस करते हैं वैसे आप इसको प्रोनाउंस कर सकते हैं, टिक। जो दूसरा वर्ड है उसको जैसे आप एन वाई ए टी शब्द को न्यात जैसे हम प्रोनाउंस करें वैसे आप कर सकते हैं। और एच ए एन एच जो है, अंग्रेजी एक शब्द है dawn, D A W N, dawn का मतलब होता है सूर्योदय। वैसे ही एच ए एन एच को आप हॉर्न, एच ए डब्ल्यू, जैसे डॉन को प्रोनाउंस करते वैसे ही हॉर्न। तो thich nhat hanh, ये वियतनामीज नाम है, थोड़ा डिफिकल्ट है हमारे लिए, लेकिन I am sure अब आपके लिए ये ईजी हो गया है। इनका एक दूसरा नाम भी था, इनको थे कहते थे, टी एच ए वाई। थे का मतलब होता है एक गुरु, एक टीचर। तो आज के इस लेक्चर में मैं कहूंगा इनको थे, ठीक है। Let's move on. आगे बढ़े उससे पहले डियर फ्रेंड्स, कुछ बेसिक चीजें उनके बारे में। ग्लोबल स्पिरिचुअल लीडर थे, पोएट थे, सौ से भी ज्यादा किताबें लिखी हैं, पीस एक्टिविस्ट थे, वियतनाम वॉर के बारे में हम बात करेंगे। और एक उनका कॉन्सेप्ट है एंगेज्ड buddhism. थे को फादर ऑफ एंगेज्ड buddhism कहा जाता है। और ये जो एंगेज्ड buddhism है ये माइंडफुलनेस प्रैक्टिस को सोशल एक्शन के साथ मर्ज करने वाली एक थियरी है, एक प्रैक्टिस है। तो ये क्या है इसको भी हम देखेंगे। आगे बढ़े उससे पहले अगर आपको motivational quotes, motivational stories, motivational चीज़ें पसंद है then check out Curiously. ये सभी बड़े पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म्स पर अवेलेबल हैं। दोस्तों, हमारी चैनल्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें, Curiously Forever and Curiously Education. और आज का वीडियो पसंद आता है तो हिट the like button, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को दूसरे लोगों तक ज़रूर पहुंचाइएगा। तो सबसे पहले दोस्तों, मैं अपने जीवन के फ्लैशबैक में आपको ले जाना चाहता हूँ। 2014 की बात है जब मैं लाइब्रेरी जाया करता था और पढ़ाई करता था, और फ्री टाइम में या फिर मैं वक्त निकाल कर ओशो की बहुत सारी किताबें उस टाइम पर पढ़ा करता था। मेरे एक बहुत ही अच्छे दोस्त हैं विशाल, तो मैं और विशाल स्पिरिचुअलिटी के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस किया करते थे।
और वो ओशो के बहुत सारे वीडियोस और लेक्चर्स जो हैं, ऑडियो लेक्चर्स, वो सुना करते थे। मैं किताबें पढ़ता था और बहुत सारे अलग अलग ऐसे स्पिरिचुअल कॉन्सेप्ट्स पर हम बात करते थे। तो एक दिन बातों ही बातों में उन्होंने मुझे कुछ Buddha mind, Buddha body, walking meditation और इन सारी चीज़ों के बारे में बात बताई। और फिर उन्होंने बताया कि उनके पास एक किताब है और फिर ये किताब जो है वो ऑफ कोर्स मैंने पढ़ी और पहली बार मुझे ये जो thich nhat hanh है उनके बारे में पता चला। उससे पहले मुझे कभी पता नहीं था कि ऐसे भी कोई मॉन्क हैं, ऐसे भी कोई व्यक्ति इस दुनिया में है। इस किताब की दो चीज़ें आज भी मुझे क्रिस्टल क्लियर याद हैं। Number one is walking meditation. इस कॉन्सेप्ट को समझकर कभी जब भी वक्त मिले कभी ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और दूसरी एक चीज़ जो एक प्रोवर्ब है ना कि वी बिकम आवर कंपनी, या फिर जैसे लोगों के साथ हम उठते बैठते हैं वैसे ही हम बन जाते हैं। तो इस चीज़ को बहुत ही साइंटिफिकली उन्होंने एक्सप्लेन किया है और बताया है ये जो मठ होते हैं या फिर जो ग्रुप मेडिटेशंस हैं उनकी क्या इम्पैक्ट होती है और जो हमारी पर्सनल लाइफ है उसमें भी ये कॉन्सेप्ट जो है ये बहुत काम आता है। जब भी आप किसी ऐसे व्यक्तियों को मिलते हैं जो आपसे थोड़े डिफरेंट है, इन द सेंस कि अगर वो लेट्स से लेजी है, नेगेटिव हैं, तो इस कॉन्सेप्ट को अगर आपने एक बार समझ लिया तो आपको पता चलता है कि इन सारे लोगों से थोड़ा दूर रहना ही हमारे लिए अच्छा है। फिर ये सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने इस किताब में पढ़े और उसके बाद मैंने उनके कुछ ऑनलाइन लेक्चर्स भी देखे और गाइडेड मेडिटेशन जो है उनका वो काफ़ी अच्छा है। कभी आपको वक्त मिले तो इसको भी ट्राई कीजिएगा। लेट मी टेल यू, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो बिल्कुल नहीं है। मैं पर्सनली इनका एक फ़ैन हूँ, आई लाइक दिस गाय और भारत में ये इतने ज़्यादा फेमस नहीं हैं। और जब मुझे ये न्यूज़ मिले, ये सैड न्यूज़ मिले कि उनका निधन हो चुका है, तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो बनाकर इनके द्वारा कही गई जो राइट बातें हैं, जो सही बातें हैं, वो आप तक पहुंचाऊं। इनका जन्म जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया वियतनाम में हुआ था। ईयर वॉज 1926। 16 साल की उम्र से ही वो धर्म के साथ, एक मंदिर के साथ जुड़ गए थे। और कुछ इंटरेस्टिंग किस्सों की अगर बात करें तो यूनिवर्सिटी ऑफ साइगों है, तो वहाँ पर सेक्युलर सब्जेक्ट के ऊपर स्टडीज़ करने वाले कुछ जो भिक्षुक थे, तो उनमें से एक थे थे among the first six monks to ride a bicycle, तो उनमें भी ये शामिल थे। और let me tell you one thing कि उनके अगर आप कुछ लेक्चर्स को देखेंगे तो यू विल फाइंड कि वो उनकी सेंस ऑफ ह्यूमर जो है वो काफ़ी अच्छी थी। वेस्टर्न वर्ल्ड में वो फादर ऑफ माइंडफुलनेस के नाम से जाने जाते हैं और ये भी कहा जाता है कि आजकल जो माइंडफुलनेस शब्द काफ़ी ट्रेंडिंग में रहता है ये, तो ये जो शब्द हैं इसको फेमस अगर किसी ने किया है तो वो थे ने किया है। आपकी स्क्रीन के ऊपर जो ये बिल्डिंग है ये एक मंदिर है, ये वियतनाम में लोकेटेड है और इसी मंदिर में ही उनका निधन हुआ है।
एक्चुअली वियतनाम वॉर 1960s में जब हुए तब से वो एक्साइल में थे। एक्साइल यानी कि उनको अपने देश में जाने की परमिशन नहीं थी। फाइनली 2018 में उनकी एज, जैसे मैंने आपको बताया, 95 हो चुकी थी, तो उनकी हेल्थ को ध्यान में रखते हुए फिर वियतनामीज़ अथॉरिटी ने उनको परमिशन दी कि वो इस मंदिर में आकर रह सकते हैं और आज हमें ये खबर मिली कि उनका निधन हो गया है। तो वियतनाम वॉर जब हो रहा था उस टाइम पर भी थे ने वॉर का बहुत विरोध किया और वियतनाम अथॉरिटीज़ उनके इस विरोध से इम्प्रेस्ड नहीं थी, उनको दुश्मन की नज़र से देखती थी और इसी वजह से उनको फिर वियतनाम छोड़कर दूसरी जगह पर सेटल होना पड़ा। वॉर की वजह से जो लोग पीड़ित हुए हैं उनकी काफ़ी हेल्प करते थे, काफ़ी मदद करते थे। और यूएसए में 1961 में प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में उन्होंने कंपैरेटिव रिलीजन के लेक्चर्स भी लिए हैं। कोलंबिया यूनिवर्सिटी में बुद्धिज़्म का जो कॉन्सेप्ट है, बुद्धिज़्म के साथ जुड़ी हुई जो स्टडीज़ हैं वो भी उन्होंने वहाँ पर एक्सप्लेन की हैं, उनके भी लेक्चर्स लिए हैं। और सिक्सटीज़ में जब युद्ध होने लगा था तो फिर वो गए अमेरिका। अमेरिका में ये लेक्चर्स के साथ साथ उनकी मुलाकात हुई मार्टिन लूथर किंग जूनियर से और 1966 में दोनों की पहली बार मुलाकात हुई और मार्टिन लूथर किंग जो हैं वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुए थे थे से और उनको काफ़ी you know support भी किया उन्होंने। डॉक्टर किंग ने ये भी कहा कि इनको नोबेल पुरस्कार मिलना चाहिए। जो थे हैं उन्होंने डॉक्टर किंग यानी कि मार्टिन लूथर किंग को ये कहा कि अमेरिकन एट्रोसिटीज़ जो वियतनाम में हो रही है तो इसके खिलाफ आप यहाँ पर आवाज़ उठाइए, आप इन सारी चीज़ों को रोकिए। और ऐसा हुआ भी, उन्होंने आवाज़ भी उठाई। और जो डॉक्टर किंग हैं उन्होंने थे का नाम नोबेल प्राइज़ कमेटी को भी लिखा, उनको नॉमिनेट किया, एक पत्र लिख कर कहा कि इस बुद्धिस्ट मोंक को नोबेल पुरस्कार मिलना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि ये जो बुद्धिस्ट मोंक हैं उनके जो आइडियाज़ हैं इनको अगर हम इम्प्लीमेंट करें तो वर्ल्ड ब्रदरहुड का जो कॉन्सेप्ट है, जो प्रोसेस है, उसको उसको हम रियल वर्ल्ड में इम्प्लीमेंट कर पाएंगे, मैनिफेस्ट कर पाएंगे। और इनको apostle of peace and non violence भी, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल भी डॉक्टर किंग यानी कि मार्टिन लूथर किंग ने thich nhat hanh के लिए किया है। वो बहुत सारे पॉप्स को मिले, वो प्रेसिडेंट्स को मिले, एक्टिविस्ट्स को मिले, लीडर्स को मिले। और जो वियतनाम वॉर के साथ जुड़ी हुई जो शांति वार्ता है, जो पीस टॉक्स हैं, ये पेरिस में कंडक्ट हुई थी। तो इसमें भी उन्होंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया कि ग्लोबल लीडर्स और ग्लोबल पावरफुल लोग जो हैं, इन्फ्लुएंसर्स जो हैं, वो इस युद्ध को रोके। और सिंगापुर में जो वियतनाम के जो रेफ्यूजीज़ थे तो सिंगापुर में भी उनकी काफ़ी मदद की, उनको काफ़ी सपोर्ट किया। तो काफ़ी भले इंसान थे।
क्योंकि वो एक लंबे समय से अपने देश नहीं जा पा रहे थे तो फिर उन्होंने फ्रांस में ही सेटल हो गए। फ्रांस में दशों दशकों तक वो फ्रांस में रहे और वहाँ पर उन्होंने प्लम विलेज ट्रेडिशन, एक प्रकार का एक नया मठ जो है, इसकी शुरुआत की और फिर ये प्लम विलेज ट्रेडिशन जो है वो दूसरे देशों में भी काफ़ी स्प्रेड हुआ, लेकिन फ्रांस में ही इसका हेडक्वार्टर है। अब दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं और उनका जो एक कॉन्सेप्ट है एंगेज्ड बुद्धिज़्म, इसके बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं। देखिए, ये एंगेज्ड बुद्धिज़्म वाला जो कॉन्सेप्ट है ये हमारे देश के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों, चलिए समझते हैं। देखिए, हमारे देश में इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जितने भी धर्मों ने जन्म लिया, ज़्यादातर उनका जो इंक्लाइनेशन है, ज़्यादातर उनका जो झुकाव है वो एक व्यक्तिगत एनलाइटनमेंट और सैल्वेशन यानी कि मोक्ष प्राप्ति और ईश्वर प्राप्ति के ऊपर ज़्यादा फोकस्ड है। लेकिन सोसाइटी और पॉलिटिक्स जो हैं वो हमारे सभी के जीवन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसको हम रिजेक्ट नहीं कर सकते, इसको हम निग्लेक्ट नहीं कर सकते। अब पॉलिटिक्स की जब भी बात होती है तब सबसे पहला जो एक इंप्रेशन हमारे दिमाग में आता है that is a negative way of thinking, कि जब हम कहते हैं कि पॉलिटिक्स तो लगता है कि नहीं नहीं पॉलिटिक्स इज वेरी बैड, लेकिन politics is very important. I am not talking about negative politics, I am talking about real politics, कि पॉलिटिक्स के बिना कुछ भी पॉसिबल नहीं है। सारी चीज़ें सारी चीज़ें जो हैं वो पॉलिटिकल डिसीजन के माध्यम से, और पॉलिटिशियंस ने ही ये सारे डिसीजंस लिए हैं, इसकी वजह से ही ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, और ये सारे पॉलिटिशियंस जो हैं वो हमारे ही समाज के व्यक्ति हैं, वो कोई एलियन नहीं है। तो पॉलिटिक्स अगर बुरा हो गया है तो इसमें सिर्फ पॉलिटिशियंस इन्वॉल्व नहीं है, समाज का भी उतना ही कसूर है। तो एनलाइटनमेंट और सैल्वेशन चलो अपनी जगह पर सही है, लेकिन उसी के साथ साथ सोसाइटी और पॉलिटिक्स को हम रिजेक्ट नहीं कर सकते, खास करके रिलीजियंस। और इसी चीज़ को प्रमोट किया एक स्पिरिचुअल पॉलिटिक्स का कॉन्सेप्ट जो है वो थे ने दिया। उन्होंने कहा कि इंटरकनेक्टेडनेस के ऊपर फोकस किया। उन्होंने कहा कि हम सब इंटरकनेक्टेड हैं एक दूसरे के साथ, चाहे आप एक शहर में रहते हैं, चाहे आप एक देश में रहते हैं, या फिर आप दूसरे अलग अलग कॉन्टिनेंट्स में रहते हैं, indirectly we all are connected with each other. दूसरी चीज़, उन्होंने जो क्लाइमेट चेंज के ऊपर एक कॉन्सेप्ट दिया, that is interbeing. Interbeing यानी कि एक छोटी सी चींटी, एक बड़ा सा हाथी, इंसान, हम सब एक दूसरे के साथ इस सर्कल ऑफ लाइफ में जुड़े हुए हैं। तो क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है वो सिर्फ किसी एक देश के लिए या फिर इंसानों के लिए नहीं, पूरी कायनात के लिए ये डेंजरस चीज़ है, और इसको सॉल्व अगर कोई कर सकता है तो वो इंसान है, और हमें एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करके इसको सॉल्व करने की कोशिश करनी चाहिए। तो ऐसे कुछ कॉन्सेप्ट जो हैं वो आज के समाज और आज के पॉलिटिक्स को एड्रेस करते हुए उन्होंने बताए हैं।
आज के रिलीजन की बात करें, ऐसी सिचुएशन आ चुकी है कि अब हम रिलीजन को ओपनली डिस्कस नहीं कर सकते। जो ब्रिटिश सरकार या फिर ब्रिटिश राज हमारे देश में जब उनकी हुकूमत थी तब डिवाइड एंड रूल का जो काम करता था, वो आज के ज़माने में रिलीजन के नाम पर बहुत सारे पॉलिटिशियंस, और मैं यहाँ पर सिर्फ हमारे देश की नहीं दुनिया के बहुत सारे अलग अलग देशों में ऐसा हो रहा है। जैसे कि यूरोप के कुछ ऐसे देश ऐसे हैं जिनका अगर आप इतिहास देखें तो आप पाएंगे कि काफ़ी डेमोक्रेटिक देश थे और सेक्युलर उनका माइंडसेट था, वेलकमिंग थे। आज वहाँ पर भी एक स्ट्रॉन्ग रिलीजियस सेंटिमेंट्स जो हैं वो आपको नज़र आते हैं। हमारे देश का भी अगर इतिहास देखें then we find के हर एक प्रकार के आइडियाज़ को हमेशा भारत ने एक्सेप्ट किया है। इसलिए आपको यहाँ पर Parsis, Hindus, Muslims, Christians, Buddhist, Sikh और न जाने कितने सारे अलग अलग जो रिलीजियंस हैं, रिलीजियस प्रैक्टिसेस हैं, वो हमारे देश में सदियों से चली आ रही हैं। लेकिन आज जो हैं वो दो कम्युनिटीज़ जो हैं उनके बीच में दरारें जो हैं वो हमें अलग अलग रीजन्स में कुछ कुछ दरारें जो हैं वो देखने को मिल रही हैं और ये सारी चीज़ें जो हैं वो पॉलिटिकल हित के लिए करवाई जाती हैं। वैक्सीन के टाइम पर क्या हुआ, बहुत सारे ऐसे अमीर देश थे जिनके पास पैसे थे, जिनके पास वैक्सीन खरीदने के पैसे थे, जिनके पास वैक्सीन क्रिएट करने के पैसे थे। तो ऐसे कुछ देशों ने जानबूझकर अपने रेफ्रिजरेटर्स में वैक्सीन्स रखी और दुनिया के कितने सारे ऐसे गरीब देश थे जिनको वैक्सीन की आवश्यकता थी, उनको वैक्सीन्स नहीं दिए। तो कंटेम्प्ररी वर्ल्ड जो है उसकी ये रियलिटी है। बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी हैं, लेकिन जो चीज़ें बुरी हैं, जो स्पिरिचुअल डेफिसिट है पब्लिक लाइफ में, इनके बारे में thich nhat hanh ने बातें बताई हैं। उन्होंने धर्म का इस्तेमाल न्याय और एम्पैथी को और ज़्यादा एक्सपांड करने के लिए बहुत ही पॉजिटिव तरीके से उन्होंने यूज़ किया है और उनकी जो टीचिंग्स हैं वो आज के लिए तो बहुत ही रेलेवेंट है और ख़ास करके हमारे देश के लिए, क्योंकि आज देखिए हेट स्पीच कितनी कॉमन हो चुकी है, वायलेंस जो है वो कितना कॉमन हो गया है। इनइक्वालिटी के रिपोर्ट्स जब हम पढ़ते हैं तब पता चलता है कि हमारे देश में कोविड के बाद तो इनइक्वालिटी और ज़्यादा इंक्रीज हुई है। कॉमेडी भी जो है वो भी अब नेगेटिव हो चुकी है, किसी का इंसल्ट करके हंसाने की कोशिश की जाती है और इस प्रकार के प्रोग्राम्स जो हैं वो काफ़ी सफल भी हो रहे हैं। लोगों का टेस्ट जो है वो एक प्रकार से चेंज हो गया है। Then we find के किसी व्यक्ति के कंधों पर पैर रख के अपनी तरक्की कर लेना, किसी को चीट करके अपनी तरक्की कर लेना, ऐसी चीज़ों को समाज में स्मार्ट वर्क कहा जाता है, राइट। जो जो गलत चीज़ है उसको हम नज़रअंदाज करके कहते हैं कि this is a very smart way of living. और ये ऐसे देश में हो रहा है जिस देश में गौतम बुद्ध, महावीर, महात्मा गांधी, सिख गुरु, कितने न जाने कबीर और बहुत सारे ऐसे सूफी संत हो गए हमारे देश में। और उन्होंने जो हमें बातें बताई है, उन्होंने जो लाइफ एक्सपीरियंसेस हमारे साथ शेयर किए हैं, ये लाइफ एक्सपीरियंसेस भारत के लिए ट्रू गोल्ड रिजर्व हैं। उनके द्वारा बताई गई बातें आज भी टाइमलेस हैं। आज भी अगर उनका प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन किया जाए तो हमारे समाज के लिए, पॉलिटिक्स के लिए, सोसाइटी के लिए ये बेटर ही हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली धीरे धीरे ये सारी चीज़ों को बुकिश कहा जाता है। लेकिन ये जो thich nhat hanh है, उन्होंने दुनिया के बहुत सारे देशों में ये सारी बातें बताई, करोड़ों लोगों को उन्होंने पॉजिटिवली इन्फ्लुएंस किया। और समाज में, जब मैं कहता हूँ समाज, तो ये किसी देश से लिमिटेड नहीं थे, I am talking about global population. तो ह्यूमन काइंड में एक पॉजिटिव, एक पॉजिटिव बदलाव आए, एक पॉजिटिव चेंज आए, तो इसको लेकर उन्होंने अपना पूरा जीवन जो है इसी सेवा में स्पेंड किया। तो आई थॉट जब इनके बारे में ये खबर आई तो मुझे लगा कि भारत में इनके बारे में इतना ज़्यादा लोग नहीं जानते हैं, तो I thought via this video you will come across this beautiful person who has walked on the face of this earth. तो ये थी आज की हमारी छोटी सी biography. अगर वीडियो पसंद आया है तो हिट द लाइक बटन, हमारी चैनल्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को दूसरे लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। Stay curious, stay hungry for the knowledge always. जय हिंद।